नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे आइसर 380 tractor के बारे में। सबसे पहले हम अपना परिचय दे देते हैं। मेरा नाम लक्ष्मण कुमार है, मैं कुशीनगर ज़िले से बिलोंग करता हूँ और कुशीनगर क्षेत्र में सबसे ज़्यादा tractor चलने वाला है तो आइसर है। तो आइसर में 380 सबसे ज़्यादा चल रहा है अभी हमारे क्षेत्र में। तो हम बात करेंगे आइसर 380 tractor जो अभी सामने आपको दिखाई दे रहा है। इस tractor में hydraulic उठाने के बाद से नीचे नहीं गिर रहा है। तो इस तरह प्रॉब्लम आने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा ये सब कुछ वीडियो में जानेंगे। तो जो distributor होता है उस distributor में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, इस वजह से hydraulic नीचे नहीं गिर रहा है। तो सर्वप्रथम हम distributor को ओपन कर लेते हैं और ये लोरिक वाल्व है, इसमें ही प्रॉब्लम आ जाने से सारे वाल्व को खोलना पड़ता है। और इसमें एक पिस्टन होता है जो कि कट जाने से फंस जाता है और फंसने के कारण रिम सिलेंडर में तेल नहीं जाता है, इस कारण hydraulic होल्ड पोजीशन में आ जाता है। तो इसका कार्य होता है रिम सिलेंडर को ऑयल को सौंप में जाने देना। ये लोरिक वाल्व से ही ऑयल का ट्रांसफ़र होता है। इसकी पंप की बात कर ले तो इसकी पंप का सेफ्टी ओपिनियन प्रेशर होता है 175 केजी स्क्वायर से एक सौ पचासी के जी स्क्वायर तक। और सिलेंडर सेफ्टी वाल्व की प्रेशर की बात कर ले तो इसकी सिलेंडर का जो सेफ्टी वाल्व होता है वो एक सौ पंचानवे के जी स्क्वायर से लेके दो सौ दस के जी स्क्वायर तक होता है। अब बात कर लेते हैं इसमें जो पाँच नंबर का एलंकी बोल्ट दिया होता है, जो एडजस्टिंग वाल्व होता है, इससे क्या कार्य होता है। जब हमारा tractor एक जगह से दूसरे जगह लंबी दूरी तय करता है तो उस समय रोड पे छोटे-छोटे गड्ढे होने के कारण जर्क होता है, जिसके कारण hydraulic सिलेंडर के अंदर पिस्टन अप डाउन होता है, जिसमें सिलेंडर के अंदर प्रेशर बनता है। ज़्यादा प्रेशर बनने से सिलेंडर फटने या टूटने का डर होता है, जिससे हमारा सिलेंडर सेफ्टी वाल्व सिलेंडर को फटने या टूटने से बचाता है। अब distributor में एक एक करके सारे वाल्व को फिटिंग कर देते हैं। ये अनलोडिंग वाल्व है, इसका कार्य होता है तेल को लॉक या अनलॉक करना। ये न्यूट्रल पोजीशन या लिफ्टिंग पोजीशन बनाता है। इसमें दो होल होते हैं। इसको फिटिंग कर डालते हैं। इसको भी ऑयल में लुब्रिकेशन करके सारे वाल्व को फिटिंग कर डालते हैं। ये मेन कंट्रोल वाल्व है, जिसके बारे में पहले ही बात हो चुका है। इसका कार्य होता है ऑयल को ट्रांसफ़र करना। ये फंस जाने से ही hydraulic नीचे की तरफ नहीं गिरता है। तो इसको भी हम लुब्रिकेशन करके ऑयल में उसके बाद से फिटिंग कर डालते हैं। और इसमें एक जो बड़ा वाल्व होता है, ये डंपिंग वाल्व होता है, वो पहले ही फिटिंग हो चुका है, लेकिन आप लोग ध्यान से देखिएगा इस वीडियो में एक डंपिंग वाल्व होता है, बड़ा साइज में होता है और इसका कार्य होता है जब हम hydraulic को अप या डाउन पोजीशन में करते हैं तो इसमें जो झटके का महसूस होता है उस झटके को ये कंट्रोल करता है वाल्व। और इसमें जो ओवर ऑयल आता है वो भी टंकी में क्या रिटर्न करता है। तो जो डंपिंग वाल्व की मैं बात कर रहा हूँ, वो डंपिंग वाल्व लंबे साइज़ का होता है, वो पहले ही हमने फिटिंग कर डाला है, इस वजह से अभी दिखाई नहीं दे रहा है। आप वीडियो में अच्छी तरीके से देख सकते हैं। तो इस तरह सारे वाल्व को एक एक करके हमने पूरा सफाई करके फिटिंग कर दिया है। अभी आप देख सकते हैं कि एक एक बार की करके कैसे हमने सारे वाल्व को फिटिंग कर डाला। अभी इसको फिटिंग करने के बाद से जो आप देख सकते हैं इसमें पाँच नंबर का जो लंकी बोल्ट होता है, जो एडजस्टिंग होता है, उसको भी हम फिटिंग कर डालेंगे। और देख सकते हैं कि जैसे मैंने बात की एडजस्टिंग वाल्व क्यों फिटिंग करते हैं, इसका फिटिंग करना क्यों ज़रूरी होता है, इसके बारे में भी हम बात कर चुके हैं वीडियो में। अभी हम इसको tractor में फिटिंग करके चेक करेंगे क्या ये बिल्कुल काम कर रहा है कि नहीं नए जैसे।
चला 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 चला।
आपके सामने Hydraulic उठा के चेक करेंगे कि ये बिल्कुल नए जैसी काम कर रहा है कि नहीं। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें।